omshanti. आठ दिसंबर की ईश्वर विधान में आपका स्वागत है। Sheetla devi का नाम पड़ा है शीतलता के ऊपर, जिसमें कि मन शीतल, तन शीतल और ठंडक। बिल्कुल कहते हैं ना कि माथा गर्म हो गया है, लेकिन परमात्मा कहते हैं नहीं, हमें ऐसे संकल्प करने हैं ताकि हमारा माथा ठंडा रहे और हमारी कर्मेंद्रियाँ भी ठंडी रहें। ना आंखों से गुस्सा किसी को दिखाएं, ना मुख से कुछ अपशब्द कहें और हाथ पैर से कुछ गलत ना हो, नॉन वायलेंट। तो परमात्मा कहते हैं Sheetla devi बन सर्व कर्मेंद्रियों को शीतल बनाने वाले स्वराज्य अधिकारी भवा। स्व के ऊपर राज करना हम आत्माओं का, मतलब कि हमारा जो मन बुद्धि और संस्कार है वो हमारे शरीर को ठीक तरीके से शांत शीतल तरीके से चलाएं। जो स्वराज्य अधिकारी बच्चे हैं, स्व के ऊपर राज्य करने वाले, कि जो देखना चाहें वही देखें, जो सुनना चाहें वही सुनें और जो बोलना चाहें वही बोलें, जो कि परमात्मा की गाइडेंस अनुसार हो। उन्हें कोई भी कर्मेंद्रिय धोखा नहीं दे सकती। जब धोखा देने की चंचलता समाप्त हो जाती है तब स्वयं Sheetla devi बन जाते हैं। कि देखना नहीं चाहते थे देख लिया, सुनना नहीं चाहते थे सुन लिया, बोलना नहीं चाहते थे बोल दिया। ये Sheetla devi की क्वालिटीज़ नहीं है। तो जब हम चंचलता ख़त्म कर देते हैं, समाप्त कर देते हैं, तब ही हम स्वयं Sheetla devi बन जाते हैं और सब कर्मेंद्रियां भी शीतल हो जाती हैं। Sheetla devi के में कभी क्रोध नहीं आता, क्योंकि उनका मन शीतल होता है। जहाँ इच्छाएं होती हैं वहाँ क्रोध आएगा। कहीं कहते हैं क्रोध नहीं है, थोड़ा रोब तो रखना पड़ता है। रोब मतलब कि ज़बरदस्ती, मतलब कि अपना रवैया ऐसा दिखाना जिससे कि लोगों को लगे कि आप ही बॉस हो, आप ही मालिक हो। लेकिन रोब भी क्रोध का अंश है। परमात्मा कहते हैं अगर आप बॉसीनेस दिखाते हो, रोब दिखाते हो, ऐसे नहीं मैंने जो कह दिया वही होगा, तो ये परमात्मा कहते हैं ये भी क्रोध का अंश है। तो क्रोध के अंदर या उसके छोटे छोटे बच्चे बहुत सारे हैं, तो रोब भी एक उसके अंदर बच्चा है। तो जहाँ अंश है वहाँ वंश पैदा हो जाता है। तो ऑटोमेटिकली रोब है अगर तो क्रोध दिख ही जाता है। तो Sheetla devi और शीतल देव हो, इसलिए स्वप्न में भी क्रोध व रोब का संस्कार इमर्ज ना हो। मैं Sheetla devi आत्मा हूँ अगर स्त्री के शरीर में है, या मैं शीतल देव हूँ अगर पुरुष के शरीर में है। तो इसलिए स्वप्न में भी क्रोध का व रोब का संस्कार इमर्ज ना हो। ये सब कुछ तभी पॉसिबल है जब हम परमात्मा से जुड़ करके अपने मन को शीतल करते हैं और अपनी इच्छाओं को कम करते हैं, लाइफ सिंपल जीते हैं। omshanti के साथ।